तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हमने चार इंची में पाइप लिया हुआ है, जिसको हमने एक इंची में जो है मार्किंग कर लेना है। और मार्किंग करने के बाद से दोस्तों इसको जो है हम लोग कटिंग कर लेंगे। लो तो मैं पहले एक इंची से मतलब जो एक इंची थिकनेस होगा, इसका मोटाई होगा, तो मैं इसको काट कर और सीरीज पेपर से इसको जो है बराबर कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी मेहनत करने के बाद जो है गैस बराबर हो पाया है ये। तो यहाँ पर जो है एक पीवीसी सीट लेना है, एक नहीं दो लेना है, और इसी के हिसाब से मार्किंग हम लोग कर लेंगे लो इसके। और यहाँ पर जो है आप लोग मार्कर का यूज़ कर सकते हो मार्किंग मारने के लिए। तो यहाँ पर पूरे तरीके से राउंड शेप में हम लोग इसको जो है कटिंग कर लेंगे लो। अंदर से करना है, बाहर से नहीं करना है, नहीं तो ये मतलब नहीं बैठ पाएगा। आप लोग बाहर से भी कर सकते हो, उसके ऊपर से फेविक्विक लगाना पड़ेगा, ठीक है। फेविक्विक तो ऐसे भी लगाना पड़ेगा। और यहाँ पर जो है दोस्तों हम लोग इसका सेंटर पॉइंट निकालते हैं लोग। तो यहाँ पर जो है इसका सेंटर पॉइंट निकालने के बाद से दोस्तों हम लोग इसको जो है,
तो दोस्तों आप लोग जो है सेंटर पॉइंट भी नहीं निकालोगे तो इस तरीके से कटिंग कर सकते हो। बट मैंने यहाँ पर दो पीस को जो है काट लिया है, यहाँ पर देख सकते हो। और इसको काटने के बाद इसके पीवीसी जो पाइप है जो हमने एक इंची में काटा हुआ है, इसको अंदर जो है डालकर और फेविक्विक से अच्छे से जो है दोस्तों साट देंगे इसको, ताकि यहाँ पर जो है बाहर और अंदर मतलब अप डाउन ना करे। उसके बाद यहाँ पर एक हमने A C D C bulb जो है लिया हुआ है, ये आप लोग इजीली मार्केट में मिल जाता है। बट इसका हम लोग कार्य ये है कि जैसे ही लाइट चल जाएगा तो ये तो जल जाएगा, मतलब अपना हाथ से जलाना पड़ेगा। ये स्पेशल दुकान के लिए आप लोग यूज कर सकते हो, क्योंकि मैं भी दुकान के लिए ही बना रहा हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हो कि राउंड शेप में मैंने गोल इसका सर्कल बना दिया है, उसको काट लिया है। इसको काटने के लिए आप लोग जो है सोल्डिंग आयरन का यूज कर सकते हो, बट इसको फिनिशिंग देने के लिए आप लोग सीरीज पेपर यूज करना, ठीक है। तो यहाँ पर ये येलो आप लोग येलो टाइट का या फेविटाइट का या फेविक्विक का किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हो साटने के लिए। मैं यहाँ पर फेविटाइट का यूज कर रहा हूँ, और ये जो है मतलब बहुत ही फास्ट जो है थोड़ा सूख जाता है, तो इसलिए मैं फेविटाइट का यूज कर रहा हूँ। बट यहाँ पर जो है दोस्तों इसको जो है पूरी मतलब यहाँ पर जो है जो एलईडी है पूरा सर्कल में नहीं है, इसके पीछे जो है हीट सिंक भी आप लोग को लगाना पड़ेगा। तो इसके आप लोग के पास कोई मोटा सा अल्मोनियम प्लेट है तो वो भी लगा सकते हो, क्योंकि मैं इसमें अल्मोनियम प्लेट ही इसके बैक साइड में जो है चिपकाया हूँ। वो भी सिलिक आप लोग सिलिकॉन का यूज़ करना, सिलिकॉन का जो मात्रा होता है थोड़ा पतला कर कर और लगा देना। उसके बाद यहाँ पर हमने कुछ पीसेस किए हुए हैं, चार तीन चार आप लोग को लगाना है, ताकि हमारा जो एलईडी जो जिस पे हमने एलईडी बैठाएंगे लोग, कुछ इस तरीके से मैं आप लोग को बैठा कर दिखला दे रहा हूँ। कुछ इस तरीके से बैठाएंगे लोग तो ये पूरी तरीके से अंदर नहीं जा पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी फिनिशिंग के साथ, और ये बाहर भी नहीं निकलेगा, केवल इसको दाब देना है तो बैठ जाएगा। आप लोग अपने हिसाब से जो है इसको काटना, मतलब यहाँ पर देख सकते हो मैं किस तरीके से इसको जो है निकाल रहा हूँ, और वो भी जो है पूरा फिक्स हो जा रहा है। तो आप लोग जब भी ज़रूरत पड़े तो उस तरीके से जो है यूज कर सकते हो। लेकिन इसके हम लोग सेंटर पॉइंट में भी होल करना होगा। उसके बाद यहाँ पर हमने कुछ सामान लिए हुए है, जैसे कि यहाँ पर एक सौ पचपन जे का जो है, यहाँ ये कैपेसिटर जो है एक सौ पचपन जे का है, और ये रेक्टिफायर जो है आप लोग को मैं बता दूं कि वाइट वाइट वाला जो है पॉजिटिव है और ब्लैक ब्लैक वाला है जो है नेगेटिव है। उसके बाद कुछ इस तरीके से हमने सीरीज में इसको जोड़ दिया हुआ है। और रेक्टिफायर का पिछली वीडियो में नहीं देखे हो तो जाकर देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, या आप लोग इसके जगह पर जो है एलईडी ड्राइवर का यूज़ कर सकते हो। बट इसमें जो है तीन पॉइंट मिलते हैं एलईडी में। यहाँ पर देख सकते हो एसी लिखा हुआ है, बीच में जो है वी ई लिखा हुआ है, मतलब ये कॉमन पॉइंट है, और साइड में जो है डीसी है, फाइव वोल्ट से भी ऑपरेट हो जाता है, लेकिन बीच वाला जो है पूरे एलईडी में कॉमन है, ठीक है, ये याद रखना है आप लोग को। तो यहाँ पर जो है दोस्तों ये मैं वायर को जो है पहले कनेक्शन कर दे रहा हूँ, और ब्लैक और बीच वाला जो है मैं वायर का कनेक्शन आप लोगों को बता रहा हूँ, ब्लैक और बीच वाला जो है वो एसी से चलेगा, तो मैं एसी के लिए एसी यूज कर रहा हूँ। आप लोग इसके जगह पर एलईडी ड्राइवर का यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर देख सकते हो एक ओल्ड बैटरी चाहिए नोकिया का, आप कोई सा भी ले सकते हो, बट ये इसको जो है निकालना है हमको, इसका प्रोटेक्शन जो होता है ये बैटरी प्रोटेक्शन, इसी को हम लोग यूज करेंगे, बीएमएस जिसे कहा जाता है। तो इसको हमने बहुत मेहनत से निकाल लिया है। उसके बाद से इसमें प्लस माइनस देखकर उसमें खुद लिखा होता है बी प्लस बी माइनस, तो वहाँ पर हमने कुछ इस तरीके से जो इसको सोल्डिंग कर लिया हुआ है। और इसके जो आउटपुट वाले पॉइंट है इसमें दो वायर निकाल लेंगे लोग, तो मैं यहाँ पर सोल्डिंग कर दे रहा हूँ दो वायर को। और आप लोग इसको डबल साइड टेप से या ग्लूगन से किसी से भी सटा सकते हो। और यहाँ पर ये बोर्ड जो है आप लोग को बीस से पच्चीस रुपये मिल जाएगा, जो कि इसको चा-, बैटरी को स्पेशल चार्ज करने के लिए हम लोग इसमें यूज में लेंगे लोग। तो यहाँ पर एसी वाला पॉइंट को हमने निकाल दिया हुआ है, देख सकते हो। और डीसी वाले पॉइंट पे एक हम लोग को पॉजिटिव वाला हिस्सा में डायोड लगाना होगा, जो कि ब्लैक साइड होता है। तो यहाँ पर जो कैपेसिटर आप लोग को साइड में दिखलाई दे रहा है थोड़ा बड़ा वाला, उसी में वहीं पर लिखा होता है, मतलब कैपेसिटर में ही वायर को जोड़ना है, वो फाइव वोल्ट ही देता है हम लोग को ज़्यादा। और छोटा वाला कैपेसिटर को निकालना नहीं हो, वरना वो ट्वेल्व वोल्ट में काम करेगा। उसके बाद एक एस पी डी स्विच चाहिए होगा, जो कि यहाँ पर देख सकते हो दो साइड होल हमने किया हुआ है। और इसको जो है हम लोग कहीं पर भी होल कर कर और इसको जो है यहाँ पर देख सकते हो मैंने एक होल किया हुआ है ऑलरेडी, और इस पर एक खूब ज़बरदस्त अच्छे तरीके से फिनिशिंग से यहाँ पर जो है बैठ जा रहा है। उसके बाद हम लोग को ये स्क्रू चाहिए होगा दो, जो कि आप लोग को जो है इजीली एलईडी में से निकाल सकते हो, या मैंने इसको जो है एक एसडी कार्ड आता है जो मेमोरी के लिए, एम्पलीफायर वगैरह के लिए, इसमें से मैंने निकाला हुआ है। तो यहाँ पर जो है वायर को हमने निकाल दिया और इसको जो भी कस दिया है खूब अच्छे तरीके से। उसके बाद से दोस्तों हम लोग इसका कनेक्शन करेंगे लो। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो सबसे पहले एलईडी का पॉजिटिव वाला जो है एक स्विच में डाल देते हैं लोग, यहाँ पर सोल्डिंग कर देते हैं लोग। तो सोल्डिंग करने के बाद से दोस्तों यहाँ पर एक और वायर निकाल देंगे लोग स्विच के साइड में से, तो यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद से दोस्तों बैटरी का जो पॉजिटिव है वो मैंने जो डायोड लगाया था एक्स्ट्रा, उसमें मैंने पॉजिटिव दिया है बैटरी का, उसी में हम लोग जो है एलईडी का भी पॉजिटिव दे देंगे लोग।
ये तो बहुत लोग मतलब यूज़ करते हैं, तो आप लोग भी यूज़ कर सकते हो। काफ़ी आसान होता है इस बोर्ड को मतलब लगाना, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसका कनेक्शन हमने कर दिया हुआ है। अब जो बारी है दोस्तों एक ग्राउंड की, जो एलईडी का बीच वाला पॉइंट है, तो यहाँ पर देख सकते हो एक जो ग्राउंड है, बैटरी का ये ग्राउंड है, वो एलईडी के डायरेक्ट यहाँ पर ग्राउंड में मैंने जोड़ दिया हुआ है। यहाँ पर देख सकते हो जुड़ा गया है। अब देख सकते हो अच्छे तरीके से वर्क कर रहा है, बिल्कुल जेन्युइन कंडीशन में, जो कि बीच में जो है फाइव वोल्ट सेपरेट होता है और साइड में जो है नाइन वोल्ट सेपरेट होता है। उसके बाद से यहाँ पर हमने एसी वाले वायर लिया है, निकाल दिया है होल कर कर, और दो पॉइंट मिलता है हमको। तो हम लोग जो है डायरेक्ट इसमें सोल्डिंग कर देते हैं बोर्ड में, और जो दो दो बोर्ड से निकले हुए वायर है यहाँ पर देख सकते हो, जो मैंने एक्स्ट्रा बोर्ड वायर निकाला हुआ है, उसको जो है दोस्तों हम लोग जो एसी वाला जो हमने सर्किट बनाया था, एक रेड डॉट दिखलाई दे रहा है, वो एक वायर वहाँ पर जोड़ना है। तो मैं यहाँ पर जो है सोल्डिंग कर दे रहा हूँ, हालांकि इधर थोड़ा आप लोग नहीं दिखलाई दे रहा होगा। और दूसरा वायर जो है यहाँ पर रेक्टिफायर में जो है जोड़ देंगे लोग, जो कि सीरीज वाला होता है, वहीं पर हम लोग जोड़ेंगे लोग। इसको बनाना काफ़ी आसान है, और वीडियो अच्छी लगे तो भाई लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। उसके बाद से दोस्तों इसको जो है पैक कर देते हैं लोग, और इस पर जो है फेविकॉल लगाएंगे लोग, फेविक्विक नहीं लगाएंगे लोग, ठीक है, ताकि ये रबड़ की तरह बना रहे और टांग के ही रखे, ज़्यादा नीचे ऊपर ना होने देना चाहिए। उसके बाद इसको मिलाने के बाद से दोस्तों इसको टेस्टिंग भी तो करना बनता है, तो इसको चलो जला कर देख लेते हैं लोग। तो यहाँ पर देख सकते हो अभी मैं एसी पर जला रहा हूँ, ठीक है, डीसी पर नहीं जला रहा हूँ। तो आज जैसे लाइट कट जाएगा तो मतलब आप लोग जो है बॉटम टिप कर जो है डीसी पर काम चला सकते हो। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल पर नए तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना।